हेलो एवरीवन, आज मैं जिस विषय पर आप लोगों से बात कर रहा हूँ वो है बीए द्वितीय वर्ष राजनीति विज्ञान के जो छात्र हैं उनको स्किल एनहांसमेंट में एक पुस्तक लगी है, public opinion of and survey research, public opinion and survey research. उसका यूनिट टू का टॉपिक जो है प्रतिनिधित्व तथा प्रतिदर्शन सैम्पलिंग, ये मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को दबाएँ ताकि जैसे ही लेटेस्ट लेक्चर अपलोड होते हैं वो आप तक पहुँचते रहें। इसके अलावा आप पॉलिटिकल साइंस या किसी दूसरे एंट्रेंस एग्ज़ाम या एम फिल पी एच डी के क्वेश्चन पेपर देखना चाहते हैं तो आप मेरे चैनल पर विजिट करके वो सब देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। सामाजिक अनुसंधान का अर्थ क्या होता है? सामाजिक अनुसंधान को समझने से पहले हमें अनुसंधान शब्द को समझना पड़ेगा। अनुसंधान क्या होता है? अनुसंधान को जो है हम इंग्लिश में रिसर्च कहते हैं। तो अनुसंधान क्या है? रिसर्च जो है किसी समस्या का, चाहे वो समस्या जो है सामाजिक हो, चाहे वो समस्या वैज्ञानिक हो, तो किसी समस्या का जो है समाधान निकालना वो अनुसंधान के द्वारा किया जाता है। जैसे उदाहरण, जब इंसान जो है बैलगाड़ी पर चलता था तो उसके बाद जो है इंसान के सामने एक समस्या थी कि किस प्रकार वह जल्दी से दूर के स्थानों पर जल्दी से जल्दी पहुँचा जाए। तो इंसान ने क्या किया, वैज्ञानिकों ने जो टेक्नोलॉजी में जो लोग रत है या जो टेक्नोलॉजी में नए नए आविष्कार कर रहे हैं, उन्होंने जो है गाड़ी नामक एक संयंत्र बनाया, एक यंत्र बनाया जो एक बड़ी अनुसंधान के बाद, एक बड़ी रिसर्च के बाद जिसका जन्म हुआ, जिसने जो है व्यक्ति की सुविधाओं को और बढ़ा दिया और उनके समय को बचा दिया। तो अनुसंधान क्या करता है? अनुसंधान किसी भी क्षेत्र में जो समस्याएँ हैं उन समस्याओं को सुलझाकर, उन समस्याओं को सुलझाकर जो है क्या देता है, सिद्धांत देता है। तो चाहे वो वैज्ञानिक जो है अनुसंधान हो, वैज्ञानिक अनुसंधान के द्वारा जो है मनुष्य ने जो है विज्ञान की सहायता से ऐसी ऐसी चीज़ें बनाई जिन्होंने मनुष्य के जीवन को आसान बना दिया। जब मनुष्य को एक स्थान से दूसरे स्थान पर बात करनी थी तो तब टेलीफोन का आविष्कार किया गया, ठीक है। तो वो विज्ञान की देन है, विज्ञान में रिसर्च की गई। पहले जो है लाइन वाले फ़ोन थे जो तारों से कनेक्ट होते थे। एक समय ऐसा आया जब रिसर्च और ज़्यादा, अनुसंधान और ज़्यादा डीप हुआ तो वो जो है वायरलेस फ़ोन आ गई। वर्तमान समय में इंटरनेट जो है का जो है आविष्कार हुआ है। तो अनुसंधान क्या होता है? अनुसंधान जो है सामाजिक क्षेत्र में भी होता है, वैज्ञानिक। अब क्या है, हम जो है संबंधित है सामाजिक अनुधन, अनुसंधान से, सोशल रिसर्च से। अब देखो क्या होता है, जैसे साइंस है, साइंस जो है, जो अपने सॉल्यूशन देगा, वो सिर्फ जो है व्यक्ति की सुविधाओं तक सीमित है। उदाहरण के लिए यदि किसी व्यक्ति को हेडेक हो रहा है तो उसके लिए साइंस जो है दवाई बना के देगा, लेकिन सामाजिक अनुसंधान क्या है, जिस प्रकार विज्ञान व्यक्ति की सुविधाओं के लिए जो है आविष्कार करके नए संयंत्र देता है, नई टेक्निक्स देता है, उसी प्रकार जो social science है, जो सामाजिक अनुसंधान है, वो हमारे समाज में जो वर्तमान समाज में जो समस्याएँ हैं, जो हमारे समाज की समस्याएँ हैं, जैसे जो है दहेज प्रथा है, बाल विवाह प्रथा है, इसके अलावा गरीबी है, भूखमरी है, बेरोज़गारी है, इन सभी समस्याओं के लिए साइंस जो है कोई मेडिसिन नहीं बना सकती, कोई दवाई नहीं बना सकती जिससे दहेज प्रथा ख़त्म हो, गरीबी ख़त्म हो, बेरोज़गारी ख़त्म हो। इन सभी समस्याओं को सामाजिक अनुसंधान के द्वारा ही सुलझाया जा सकता है, social science research के द्वारा ही इन सभी समस्याओं को सुलझाया जा सकता है। इसलिए जो राजनीति विज्ञान है उसमें आपको सामाजिक अनुसंधान के बारे में बताया गया है कि सोशल साइंस रिसर्च क्या होती है, क्योंकि हमारा जो समाज है, हमारी जो सोसाइटी है, वो एक बहुत कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर है, उसके अंदर बड़ी समस्याएँ हैं, जाति प्रथा है, गरीबी है, बेरोज़गारी है, तो उन सभी समस्याओं को सामाजिक अनुसंधान के द्वारा जो है समझ कर और उनका विश्लेषण कर, फिर उनको व्यवस्थित कर उन समस्याओं को सुलझाने के लिए जो है हम सिद्धांत दे सकते हैं राजनीति विज्ञान द्वारा। तो जो सामाजिक अनुसंधान है क्या? सामाजिक अनुसंधान वह पद्धति है जिसके द्वारा समाज की समस्याओं को, प्रत्येक समाज में समस्याएँ होती है, जो राजनीतिक समस्याएँ हैं जैसे गरीबी है, जाति प्रथा है, दहेज है, बाल विवाह प्रथा है, इसके अलावा और अन्य बुराइयाँ हैं जिनके लिए इस जो है सामाजिक अनुसंधान में उपाय दिए जाते हैं। तो कुछ सामाजिक समस्याओं का अध्ययन करने के लिए जो है प्राथमिक आंकड़ों का अध्ययन की ज़रूरत पड़ती है। अर्थात जब आप किसी सामाजिक समस्या का अनुसंधान करने जाते हैं, उस पर रिसर्च करने जाते हैं, तो आपको जो है उस समस्या को समझने के लिए आंकड़े भी इकट्ठा करने पड़ते हैं। जैसे साइंस में हम क्या करते हैं, एक्सपेरिमेंट करते हैं, एक्सपेरिमेंट के द्वारा हम आंकड़े इकट्ठा करते हैं, फिर निष्कर्ष। उसी प्रकार राजनीति विज्ञान में भी किसी समस्या का अध्ययन करने के लिए, उदाहरण के लिए हम बेरोज़गारी का अध्ययन कर रहे हैं कि जो है देहरा क्षेत्र में यदि जो है रोज़ रोज़गार नहीं मिल रहा है लोगों को, बेरोज़गार है, उसके कारण क्या है, इसके लिए हमें लोगों से आंकड़े इकट्ठे करने पड़ेंगे। प्राथमिक आंकड़े क्या होते हैं, जब आप लोगों के पास जाकर उनसे जो है प्रश्नावली भरवाते हैं, क्वेश्चनेयर भरवाते हैं, जिसमें जो है उस समस्या से, क्योंकि हम बेरोज़गारी पर अध्ययन कर रहे हैं, रिसर्च कर रहे हैं, तो उस समस्या से संबंधित हम आंकड़े इकट्ठा करेंगे। तो उसके समाधान के लिए, उस समस्या के समाधान के लिए आप जो है, ताकि उन आंकड़ों का अध्ययन करके, उन जो है डेटा का अध्ययन करके आप अच्छा निष्कर्ष निकाल सके, उसके लिए जो है उन आंकड़ों को इकट्ठा किया जा सकता है। तो सामाजिक विज्ञानों में अनुसंधान करने के लिए कई प्रकार की विधियाँ यूज़ की जाती है। अर्थात सोशल साइंस रिसर्च में जो अनुसंधान किए जाते हैं, क्यों किए जाते हैं? ताकि समाज की समस्याओं को सुलझाया जा सके, क्योंकि विज्ञान जो है समाज की समस्याओं को सुलझाने के लिए कोई इंजेक्शन नहीं बना सकता, कोई दवाई नहीं बना सकता। इसलिए सामाजिक जो अनुसंधान है, राजनीति विज्ञान ही जो है सामाजिक जो समस्याएँ हैं उनको सुलझा सकता है। जैसे सामाजिक विज्ञानों में हमारे पास कौन-कौन सी सामाजिक विज्ञानों में हमारे पास जैसे सब्जेक्ट आते हैं, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस, इकोनॉमिक्स, अर्थशास्त्र है, समाजशास्त्र है। तो समाजशास्त्र समाज को समझकर सिद्धांत देता है। तो जो अनुसंधान करने के लिए कई प्रकार की विधियाँ अपनाई जाती है, उसमें जो है जो पॉपुलर मेथड है वो है सामाजिक सर्वेक्षण। सामाजिक सर्वेक्षण का अर्थ क्या होता है? अर्थात जब आप अनुसंधान कर रहे हैं तो उसमें आंकड़ों को इकट्ठा करना पड़ता है, तो उसके लिए सामाजिक सर्वेक्षण की जरूरत पड़ती है। तो सामाजिक सर्वेक्षण से अभिप्राय यह है कि सामाजिक समस्या के उपाय के लिए शोध क्षेत्र में जाकर आंकड़े इकट्ठा करना है। अर्थात यदि आप किसी क्षेत्र में जो है गरीबी पर अध्ययन कर रहे हैं कि उस क्षेत्र में गरीबी कितनी है, तो आपको जो है मान लो आप जो है अध्ययन कर रहे हैं देहरा क्षेत्र में गरीबी कितनी है, तो देहरा क्षेत्र में जाकर आपको लोगों से आंकड़े इकट्ठा करने पड़ेंगे कि उसमें आपको क्वेश्चनेयर बनाना हो सकता है या आप लोगों का इंटरव्यू करेंगे कि यहाँ पर उद्योग धंधे स्थापित नहीं है तो क्या कारण है, क्या यहाँ पर लोग अशिक्षित है तो कारण क्या है। तो आप जाकर जो है जब आंकड़े इकट्ठा करेंगे, डेटा इकट्ठा करेंगे, मीन्स या तो आप मौखिक तौर पर इंटरव्यू लेंगे या प्रश्नावली आप लोग जो बनाएँगे। तो आंकड़े एकत्रित करने के लिए जो है क्या है, आंकड़े एकत्रित करने के लिए जो है सामाजिक सर्वेक्षण के लिए जो महत्वपूर्ण विधि है वो सैंपल विधि को माना गया है। अर्थात सैंपल विधि के द्वारा जो है ये आंकड़े एकत्रित किए जाते हैं। तो सैंपल विधि के द्वारा जो है आंकड़े किस प्रकार जो है किया जाता है या सैंपल विधि द्वारा सर्वेक्षण किस प्रकार जो है होता है वो मैं आपको बताता हूँ। तो सैंपल विधि जो है दो प्रकार से इसमें सर्वेक्षण किया जाता है। पहला है संगणना विधि। अब संगणना विधि क्या है? संगणना विधि में जो सर्वेक्षण आप कर रहे हैं, जो सर्वे आप कर रहे हैं, जो अनुसंधान आप कर रहे हैं, उस सर्वे से संबंधित जितनी भी इकाइयाँ हैं उन सभी इकाइयों से संपर्क स्थापित किया जाता है और उन इकाइयों से सूचना प्राप्त की जाती है। उदाहरण के लिए संगणना विधि में क्या होता है, उदाहरण के लिए आप जो अनुसंधान कर रहे हैं वो अनुसंधान आप जो है दहेज प्रथा के बारे में कर रहे हैं कि दहेज प्रथा जो है, मान लो आप जो है देहरा क्षेत्र में दहेज प्रथा पर अनुसंधान कर रहे हैं। देहरा क्षेत्र में जो है 2000 लोग हैं, ठीक है। ये 2000 जो लोग हैं, जब आप संगणना विधि द्वारा इन जो है 2000 लोगों का अध्ययन करेंगे और उसके लिए जब आप संगणना विधि का प्रयोग करेंगे तो आपको इन 2000 लोगों से पर्सनली जाकर जो है संपर्क करना पड़ेगा और फिर जो है दहेज प्रथा से संबंधित जो है आंकड़े इकट्ठे करने पड़ेंगे, क्योंकि आप किस जो है सामाजिक समस्या पर जो है अनुसंधान कर रहे हैं, दहेज प्रथा के ऊपर। तो जब आप संगणना विधि का प्रयोग करेंगे तो आप जो आपका अनुसंधान क्षेत्र की प्रत्येक इकाई है, जो आपके पास समूह है अनुसंधान का, उसकी प्रत्येक इकाई से आपको संपर्क करना पड़ेगा। 2000 लोगों से आपको जाकर आंकड़े इकट्ठा करने पड़ेंगे। तो संगणना विधि में जो है जितनी भी आपके पास इकाइयाँ हैं उन सभी से आपको संपर्क करके सूचना एकत्रित करनी पड़ेगी जिस समस्या पर आप अध्ययन कर रहे हैं। दूसरा है सैंपल विधि। सैंपल विधि द्वारा जो है इसके द्वारा भी सर्वेक्षण किया जाता है, अर्थात लोगों से आंकड़े एकत्रित किए जाते हैं, सर्वे किए जाता है। जैसे देखो जनगणना है, उसको भी सेंसस सर्वे कहते हैं। एक एक व्यक्ति को एक एक घर में जाकर गिना जाता है और फिर जो है C S O central statistic organisation जनसंख्या के आंकड़े प्रस्तुत करते हैं। तो सैंपल विधि में क्या होता है, सैंपल विधि में सर्वेक्षण से संबंधित सभी इकाइयों में से निरीक्षण विधि द्वारा जो है समूह में से समूह में से कुछ इकाइयाँ जो है सैंपल के रूप में चुनी जाती है। तो सैंपल विधि में क्या होता है कि जो पूरा समूह है, पूरे समूह में से कुछ एक इकाइयाँ जो है सैंपल के रूप में चुनी जाती है, ठीक है, और जो है उन इकाइयों का फिर अध्ययन किया जाता है। जैसे देखो कैसे, उदाहरण के लिए हम जो है उस समस्या पर किसी क्षेत्र में जो है हम लोग जो है गरीबी पर अध्ययन कर रहे हैं, ठीक है, उस वहाँ पर उस क्षेत्र में गरीबी रेखा से नीचे जितने भी लोग हैं उन सभी लोगों का आंकड़ा जो है बीस हज़ार है। बीस हज़ार लोग गरीबी रेखा से नीचे हैं। अर्थात हम इन बीस हज़ार लोगों का अध्ययन कर रहे हैं कि इस क्षेत्र में जो है इन बीस हज़ार लोग, यदि ये बीस हज़ार लोग गरीबी से नीचे है तो इसका कारण क्या है। तो जब हम सैंपल विधि का उपयोग करेंगे तो हम बीस हज़ार लोगों में से क्या करेंगे, बीस हज़ार लोगों में से हम जो है सैंपल कलेक्ट करेंगे। अर्थात बीस हज़ार लोगों का स्टडी करना जो है पॉसिबल नहीं है एक रिसर्चर के लिए। तो बीस हज़ार लोगों में से हमने क्या करना है, बीस हज़ार लोगों में से मैं जो है केवल और केवल जो है दस या आप ये मान के चलो हमने तीन हज़ार लोगों का सैंपल लेना है। अर्थात आपने इन बीस हज़ार लोगों को इस प्रकार अरेंज करना है कि इनमें से आप जो है केवल और केवल तीन हज़ार लोगों का सैंपल के तौर पर चयन करेंगे। वो कैसे करेंगे, जैसे देखो आप जो है एक टेक्निक अपना सकते हैं कि बीस हज़ार लोगों में जैसे पच्चीस नंबर का जो व्यक्ति है, पचास नंबर का व्यक्ति है, पचहत्तर नंबर का व्यक्ति है, सौ नंबर का जो व्यक्ति है, इस प्रकार आप जो है सैंपल का चयन कर सकते हैं। तो सैंपल का इसमें जो है चयन किया जाता है सैंपल विधि के द्वारा। मीन्स की उदाहरण के लिए जैसे देखो, मान लो आपकी माता जी जो है, जैसे आप जो है शॉपकीपर दुकान पर जाते हैं, ठीक है, दुकान पर आपने जो है आपने जो है बर्फ़ी खरीदनी है, तो आप दुकानदार को कहते हैं कि पहले टेस्ट कर दो। तो जो आपने टेस्ट किया वो क्या है, वो पूरी बर्फ़ी का सैंपल है। इसी प्रकार जो है जो टेस्ट किया हो, अगर बर्फ़ी अच्छी होगी तो आप बाकी बर्फ़ी भी वैसी ही होगी, अगर वो कड़वी होगी तो बाकी बर्फ़ी भी कड़वी होगी, अगर वो सैंपल ठीक होगा तो बाकी चीज़ भी ठीक होगी। इसी प्रकार जो है सैंपल विधि में हम सैंपल कलेक्ट करते हैं। अब जो है सैंपल या प्रतिदर्शन का अर्थ क्या है, सैम्पलिंग होता क्या है, सैंपल का अर्थ क्या होता है, क्योंकि सैंपल कैसे निकाला जाता है इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। सैंपल को प्रतिदर्शन भी कहा जाता है, ये आपने ध्यान में रखना है।
तो सैम्पलिंग या प्रतिदर्शन वह विधि है जिसमें अनुसंधान किए जा रहे समूह का एक अंश, जिसमें अनुसंधान किए जा रहे समूह का एक अंश सैंपल या प्रतिनिधि के रूप में लिया जाता है और यह अंश जो सैंपल आपने लिया है यह सारे समूह का प्रतिनिधित्व करेगा और इस प्रतिनिधि अंश से प्राप्त होने वाले नतीजे सारे समूह पर अप्लाई होते हैं। तो सैंपल क्या होता है? सैंपल जो है, जो भी आप अनुसंधान के लिए आपने क्षेत्र लिया है, अर्थात अनुसंधान के लिए जो आपके पास समूह है, यदि आपके पास जो है 2000 लोगों का समूह है, 2000 लोगों का ये समूह है आपके पास अनुसंधान के लिए, जिस क्षेत्र में आप जो है किसी समस्या का अनुसंधान कर रहे हैं, जैसे मान लो आप जो है गरीबी पर जो है किसी क्षेत्र में अनुसंधान कर रहे हैं तो वहाँ पर लोगों की संख्या 2000 है, तो ये जो 2000 है ये आपके पास जो है क्या है, ये अनुसंधान क्षेत्र में जो किए जा रहे आपका अनुसंधान है उसमें जो है 2000 जो है समूह है। तो इस 2000 के समूह से आप जो अंश लेंगे, अर्थात 2000 लोगों से जो व्यक्ति 25 नंबर के स्थान पे होगा, 50 पे होगा, 75 पे होगा, 100 पे होगा, 105 सॉरी 100 पे होगा, 125 पे होगा, 150 पे होगा, 175 पे होगा, तो वो लोग आपका अंश कहलाएँगे, वो लोग सैंपल कहलाएँगे, क्योंकि आपने 2000 लोगों में से उन लोगों को सैंपल के तौर पर चुन लिया। अब जो आप जो है इन 25 नंबर के व्यक्ति पर जो आप अध्ययन करेंगे वो बाकी जो है समूह को भी वो नतीजा प्रभावित करेगा। वो नतीजा जो है जो 25 नंबर के व्यक्ति से आप निष्कर्ष निकालेंगे वो इस पूरे समूह पर 2000 लोगों के समूह पर अप्लाई होगा। तो मेरा कहने का अभिप्राय क्या है, सैंपल होता क्या है, सैंपल जो है वह अंश है, वह हिस्सा है जो पूरे समूह का प्रतिनिधित्व करता है। जैसे आपने दुकानदार से बर्फ़ी टेस्ट करने के लिए ली, तो जो बर्फ़ी आपने खाई वह उस जो बर्फ़ी वहाँ पर पूरे समूह के रूप में दुकानदार ने अपने टेबल में रखी है, तो जो आपने बर्फ़ी टेस्ट की वो उसका उस बर्फ़ी का एक अंश है जो वहाँ पर टेबल में रखी गई है। अगर वो आपने खाई हुई बर्फ़ी अच्छी है तो बाकी बर्फ़ी भी अच्छी है, अगर वो कड़वी है तो बाकी बर्फ़ी बाकी बर्फ़ी भी क्या है, कड़वी है। तो उदाहरण देता हूँ मैं आपको, सैंपल क्या होता है। जैसे मान लो यदि हमने किसी स्कूल में विद्यार्थियों के संबंध में रिसर्च करनी है तो हमें सारे स्कूल में से कुछ एक विद्यार्थियों को सैंपल के तौर पर लेना पड़ेगा। मान लो किसी स्कूल में जो है दस हज़ार विद्यार्थी है, तो एक रिसर्चर के लिए दस हज़ार विद्यार्थियों का अनुसंधान करना संभव नहीं है। मान लो वो जो है विद्यार्थियों के संबंध में यह अनुसंधान कर रहे हैं कि जो है वहाँ विद्यार्थी क्या जो है विद्यार्थी गरीबी रेखा से नीचे है या ऊपर है, तो एक रिसर्चर के लिए दस हज़ार विद्यार्थियों का अनुसंधान करना मुश्किल है, इसलिए वह सैंपल लेता है दस हज़ार लोगों में से। हो सकता है वह जो है पच्चीस पच्चीस के सैंपल ले, पच्चीस नंबर पर जो बच्चा आ रहा है पचास पे आ रहा है, रजिस्टर में पचहत्तर नंबर पे आ रहा है या सौ नंबर पे, उनको वो सैंपल के रूप में लेगा। तो उसको जो है सैंपल कहा जाता है, उसको जो है हम सैम्पलिंग कहेंगे, उसको जो है सैंपल कहा जाता है। सैंपल की परिभाषा दी है पीबी यंग ने, वो कहते हैं कि एक सांख्यिकी सैंपल उस पूरे समूह का योग है जो उसका जो एक योग या लघु चित्र है।
जिससे सारा सैंपल लिया जाता है। ये पीवी यंग कहते हैं। गुड और हॉट क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि सैंपल जो है क्या है, गुड एंड हॉट के अनुसार सैंपल एक जो है बड़े समूह का छोटा प्रतिनिधि है। अर्थात बड़ा समूह क्या है, दस हज़ार विद्यार्थी, ठीक है, दस हज़ार विद्यार्थियों में से आपने सैंपल लिए पाँच सौ, तो सैंपल क्या है, एक बड़े समूह का छोटा प्रतिनिधि है। ये पाँच सौ क्या है, ये छोटा प्रतिनिधि है, ये इन दस हज़ार लोगों का प्रतिनिधित्व कर रहा है, तो ये जो है सैंपल कहलाएगा, ये अंश कहलाएगा। अब सैंपल के सिद्धांत क्या क्या है, सैंपल किन किन आधारों पर चुना जाता है, तो सबसे पहली बात है कि सैंपल की इकाइयों का जो है चयन व्यवस्थित और वस्तुपरक ढंग से होना चाहिए। अर्थात जो आप सैंपल के लिए इकाइयाँ चुन रही है वो इकाइयाँ जो है व्यवस्थित होनी चाहिए सबसे पहले और वस्तुपरक ढंग से चुनी होनी चाहिए। दूसरा, सैंपल की इकाइयाँ सरलता से परिभाषित होनी चाहिए और वे आसानी से परिभाषित, अर्थात जो आप सैंपल ले रहे हैं उसकी परिभाषा आप अच्छे से दें कि आप किस संदर्भ में इस सैंपल को ले रहे हैं। तीसरा है, सैंपल की इकाइयाँ परस्पर रूप से स्वतंत्र होनी चाहिए, अर्थात सैंपल के लिए जो आप इकाइयाँ ले रहे हैं वो परस्पर स्वतंत्र होनी चाहिए। इसके अलावा सारे जो है अध्ययन में से एक जैसे सैंपल की इकाइयों का प्रयोग होना चाहिए, ठीक है। तो इसके अलावा जो है जो इम्पोर्टेंट है इसमें वो है सैम्पलिंग के गुण। सैम्पलिंग के गुण क्या है, अर्थात जब आप सामाजिक अनुसंधान कर रहे होते हैं, समाज में किसी समस्या का जो है सिद्धांत दे रहे होते हैं, तो सैम्पलिंग विधि को जब अपनाते हैं तो उसके गुण क्या है। सबसे पहला गुण है इसका समय की बचत। जब आप सैम्पलिंग विधि का प्रयोग करते हैं तो उससे आपके समय की बचत होती है। तो जब आप दस हज़ार लोगों पर जो है अध्ययन कर रही होंगी, ठीक है, तो दस हज़ार लोगों पर अध्ययन करना आपके लिए संभव नहीं है, आपके समय बहुत ज़्यादा लगेगा। तो दस हज़ार लोगों में से जब आप जो है एक हज़ार लोग सैंपल के तौर पर लेंगे तो आप एक हज़ार लोगों पर अच्छी से रिसर्च कर पाएंगे और आपका जो रिसर्च है वो अच्छा होगा, तो इससे आपकी समय की बचत होती है। तो सर्वेक्षण में जो है नया अनुसंधान भी होता है, इससे समय की बचत होती है। दूसरा पॉइंट है गहरा अध्ययन। सैंपल विधि का दूसरा गुण यह है कि इसमें आप डीप स्टडी कर सकते हैं। कहने का अभिप्राय क्या है कि इसमें समूह से संबंधित इकाइयों को जो है, जो है उन पर गहरा अध्ययन किया जा सकता है। अर्थात जब आप दस हज़ार में से जब आप दस हज़ार में से जो है हज़ार लोगों को सैंपल के तौर पर चुनेंगे तो उन हज़ार लोगों पर आप अच्छे से अध्ययन कर सकते हैं। किसी क्षेत्र में आप जो है अगर गरीबी के ऊपर अध्ययन करें तो दस हज़ार लोगों का अगर वहाँ पर समूह है तो अगर आप हज़ार लोगों को सैंपल के तौर पर लेंगे जो गरीबी रेखा से नीचे, तो उन पर आप अच्छा और गहरा अध्ययन जो है अच्छे से कर पाएंगे। कम धन खर्च, इस विधि में जो सैम्पलिंग विधि है इसमें कम धन खर्च होता है। कैसे? क्योंकि जब आपके पास जो है दस हज़ार लोगों पर मान लो आप जो है दहेज प्रथा के संबंध में क्या कर रहे हैं, दहेज प्रथा के संबंध संबंध में देख रहे हैं कि वहाँ पर ये समस्या क्यों है, इसका कारण क्या है, तो दस हज़ार लोगों में से जब आप एक हज़ार लोगों को सैंपल के तौर पर चुनेंगे तो दस हज़ार लोगों को जो है स्टडी करने में आपका जो धन लगेगा, मनी लगेगा, समय लगेगा, वो बहुत ज़्यादा खर्च हुआ। एक हज़ार लोगों पर जो है आपका धन जो है कम खर्च होगा और जो है जो आने वाली बाधाएं हैं उनको भी आप दूर कर पाएँगे। अब अगला पॉइंट है, इसका गुण जो है वो है नतीजों में शुद्धता। जब आप सैंपल विधि का प्रयोग करते हैं तो उससे जो आपके परिणाम आते हैं, अर्थात जो आप डाटा इकट्ठा करते हैं उस डाटा को इकट्ठा करके जो आप निष्कर्ष निकालते हैं तो नतीजों में शुद्धता आती है। क्योंकि अगर आप दस हज़ार जो है लोगों से डाटा कलेक्ट करेंगे तो उसमें शुद्धता के कम चांसेस है। तो दस हज़ार लोगों में से जब आप एक हज़ार लोगों पर अध्ययन कर रहे हैं किसी सामाजिक समस्या को लेकर, तो आपके नतीजों में शुद्धता आने के चांसेस ज़्यादा होते हैं। इसके अलावा इसका गुण है शोध तथा प्रबंध करने में आसानी। तो देखो, जब आपके पास दस हज़ार लोगों का आपने जो है शोध करना है, उनकी रिसर्च करनी है, उनके ऊपर किसी समस्या की, कि समाज में जिस समस्या से वो जूझ रहे हैं, चाहे वो जाति प्रथा है, दहेज प्रथा है, तो दस हज़ार लोगों को प्रबंध करने में और उनकर रिसर्च करने में आपको बहुत दिक्कत होगी। अगर आप एक हज़ार लोगों पर जो है दस हज़ार लोगों की जगह अगर आपको जो है सैंपल मिलेंगे एक हज़ार उनमें से, तो इस पर जो है आप आसानी से शोध तथा इसका जो है प्रबंध कर सकते हैं। इसके अलावा जो है इसका जो अगला गुण है वो है संगणना विधि की संभावना, ठीक है, असंभावना। इसमें जो है आप असंगणना, जो इसमें जो है संगणना विधि का प्रयोग जो है इसमें नहीं हो पाता है, क्योंकि संगणना विधि में क्या होता है, संगणना विधि में मान लो आपके पास जो है दस हज़ार लोगों का समूह है, तो आपको सभी दस के दस हज़ार लोगों का अध्ययन करना पड़ता है। लेकिन जो सैंपल विधि है इसमें संगणना विधि की संभावना क्यों रहती है, क्योंकि इसमें दस हज़ार लोगों में से एक हज़ार लोगों को सैंपल के तौर पर चुन लिया जाता है, इसलिए ये जो एक हज़ार लोग हैं ये सैंपल द्वारा चुने गए हैं। अगर संगणना विधि होती तो दस के दस हज़ार लोगों को ही आपको अध्ययन करना पड़ता, तो इसलिए संगणना विधि की इसमें असंभावना रहती है। सैम्पलिंग मेथड में आप असंगणना विधि को यूज़ नहीं कर सकते हैं। इसके अलावा जो है इसकी अवगुण भी है इस विधि की। वो अवगुण क्या है कि प्रतिनिधि सैंपल चुनना मुश्किल हो जाता है। तो इस आधार पर इसका जो है अवगुण या इस आधार पर इसकी आलोचना की जाती है कि सैम्पलिंग विधि में जो प्रतिनिधि सैंपल होता है, जिसको हम अंश के जो है तौर पर चुनते हैं या जिसको जो है हम समूह का जो है हिस्सा मानते हैं, उस अंश को चुनना जो है मुश्किल हो जाता है कि कई बार जो है उसमें बायस हो जाती है तो रिजल्ट भी गलत आ जाता है। सैंपल विधि का जो दूसरा अवगुण है, इसको यूज़ करने के लिए विशेष ज्ञान की ज़रूरत होती है। आपको जो है विशेष ज्ञान होना चाहिए सांख्यिकी टेक्निक्स में कि सैंपल कैसे निकाला जाता है, उसको जो है सामाजिक अनुसंधान में किस प्रकार प्रयोग किया जाता है, तो यह भी इसका एक अवगुण है। अगला जो पॉइंट है इसमें वो है सैंपल के चुनावों में गलती की संभावना। तो जब आप सैंपल विधि का उपयोग कर रहे होते हैं, अगर आपको टेक्निक्स अगर आपने सही से नहीं लगाई, अगर कहीं बीच में गलती होती है, तो आपका जो सैंपल, जो आप सैंपल विधि में जो चुनाव आप कर रहे हैं उसमें जो है गलती की संभावना रह जाती है। अगर आपने गलती कर दी तो आपका पूरा का पूरा अनुसंधान जो है गलत हो जाएगा।
और लास्ट जो इसका अवगुण है वो है सैंपल पर कायम रहने में कठिनाई। तो यह भी एक अवगुण माना जाता है सैंपल विधि का। इसमें सैंपल पर कायम रहने में कठिनाई हो जाती है। उदाहरण के लिए कैसे देखो, यदि आप जो है गरीबी पर किसी क्षेत्र में अनुसंधान कर रहे हैं कि गरीबी को कैसे मिटाया जाए, और वहाँ पर जो सैंपल जो आपके पास जो समूह है जो लोगों का, वो है दस हज़ार लोगों का समूह। इन दस हज़ार लोगों में आपने जो है जो सैंपल लिया है वो एक हज़ार लोगों का लिया है, और उस सैंपल को आपने डिवाइड किया है पच्चीस नंबर पर जो व्यक्ति है, पचास नंबर पर जो व्यक्ति है, पचहत्तर नंबर पर। अब आपने जो है एक नंबर व्यक्ति का अध्ययन कर दिया। जब आप जो है पचास नंबर के व्यक्ति के पास गए तो उसने जो है आपकी रिसर्च में काम करने से मना कर दिया या आपको उत्तर देने से इस व्यक्ति ने मना कर दिया। अर्थात आपका सैंपल जो है काम जो आपको व्यक्ति जिस पर आप रिसर्च कर रहे हैं, जो आपके सैंपल के रूप में आया है, उसने रिसर्च में योगदान देने से आपको जो है असिस्ट करने से मना कर दिया है। अब आपको पचास के बाद इक्यावन नंबर के व्यक्ति पर जाना पड़ेगा। तो आप जो है अपने सैंपल पर कायम नहीं रह रहे, क्योंकि पच्चीस के बाद पचास नंबर को आपने रिसर्च करना था लेकिन वह सहयोग नहीं दे रहा है, तो आपको इक्यावन नंबर का सैंपल लेना पड़ेगा, जिससे आपकी सैम्पलिंग टेक्निक जो है ख़त्म हो जाएगी, आपका जो वैज्ञानिक तरीका है वो ख़त्म हो जाएगा। तो सैंपल पर कायम रहने में कठिनाई हो जाती है। यदि व्यक्ति जो है आपकी रिसर्च में योगदान देने से मना कर दे वो व्यक्ति जिस जो आपके सैंपल के रूप में आया है, तो आपकी जो रिसर्च है उसमें जो वैज्ञानिकता है वो ख़त्म हो जाती है। तो इस विधि में सैंपल पर कायम रहने में कठिनाई होती है। तो ये थी सैम्पलिंग। सैम्पलिंग क्या है, ये इसके डिफरेंट एस्पेक्ट। Thank you.